सरकार के आंकड़ों की पोल खोलती आवाज की टीम। आवाज की तहकीकात में पूरा पर्दाफाश। चिताओं ने बढ़ाई चिंताएं। सरकार के भरोसे मत बैठिए, सरकार आपके भरोसे बैठी है। यहां शमा की लौ में परवाना नहीं बल्कि शमा की रूह जलती है, क्योंकि ये वो सच है जहां रोशनी बेनूर है। यहां जिंदगी क्या मौत क्या, सबके हिस्से में बराबर की बेकद्री है। डॉक्टर अगर भगवान हैं तो अस्पताल, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे या गिरजाघर से कम तो नहीं, लेकिन इन्हीं भगवान के घरों के बाहर मानवता तिल तिल मौत को स्पर्श कर रही है। सांसें बुझती लौ सी अंधकार की ओर जा रही हैं। वहीं चिताओं को भी चिंताएं हैं कि बिना किसी कतार के काश आज तो विदाई मिल सकती, लेकिन ना तो जिंदगी को कोई सुकून है ना मौत को आराम।
दस बारह बॉडी आ रही थी सब लोग, अभी एक साथ बीस पच्चीस बॉडी आ जाता है।
दिन से भयानक तस्वीरें दिख रही हैं
बहुत भयानक हालात हैं।
एक घंटे में कभी तो चार बॉडीज़ को उठाते हैं, कभी एक ही घंटे के अंदर पांच भी बॉडीज कोविड जी।
कोविड की। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन भी है आप सभी का। News World India का खास प्रोग्राम है आवाज़, उसका मैं होस्ट हूं Kavendra Chauhan मेरा नाम है। आज का दिन जो है वो खासा अनफॉर्चुनेट है मेरे लिए, मेरी रिपोर्टिंग के हिसाब से, क्योंकि आज आपको मैं वो तस्वीरें दिखाना चाह रहा हूं जो तस्वीरें मैं कभी नहीं चाहता था कि आपको दिखा सकूं या आपको दिखाने की कोई ज़रूरत भी पड़े। इस समय मैं मौजूद हूं शहर गाज़ियाबाद में। ये गाज़ियाबाद का Hindon इलाका है। यहाँ पर आज मैं आया हुआ हूँ। कुछ तस्वीरों से आपको ताल्लुक़ कराने, कुछ तस्वीरों को आपको दिखाने, कुछ तस्वीरों से आपको मुकम्मल कराने कि देश के हालात दरअसल क्या हैं। किताबी बातें और किताबी आंकड़ों में सब कुछ रंगीन है, लेकिन ज़मीन पर सिर्फ राख है, क्योंकि इस वक्त ज़िंदगी और मौत दोनों ही बराबर और मुकम्मल रूप से परेशान हैं। ज़िंदगियां जो हैं वो अस्पतालों के बाहर ऑक्सीजन की आस में दम तोड़ रही हैं, तो कई ज़िंदगियां जो हैं वो बेड ना मिलने की नाखुशी के चलते घरों पर तिलमिलाहट के साथ मौत को गले लगाने की आगोश में जाती हुई नज़र आ रही हैं।
वहीं मौतों के साथ भी ऐसा कुछ नहीं है कि आखिर में उनके साथ सब कुछ एहतराम से किया जा रहा है। यहाँ पर मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि कई लाशें, कई शव जो हैं वो जल रहे हैं। इसमें से आपको बता दें कि ये जो शव जल रहे हैं, इसमें से अधिकतर तिहाई की बात करूं, मतलब पचहत्तर फीसद से ज़्यादा जो शव हैं वो कोविड 19 के मरीज़ों के, जिनकी मौत हो गई है, उनके हैं। तो ऐसे में जो यहाँ पर हकीकत है वो ये है, क्योंकि आंकड़ों में बताया जाता है गाज़ियाबाद प्रशासन की तरफ से कि अभी तक 104 मौतें हुई हैं, लेकिन असलियत ये Hindon शमशान घाट पर यहाँ पर जो प्रबंधक हैं, जो पंडित जी हैं, जो यहाँ पर देखते हैं, उनसे बात करके जानेंगे। पंडित जी ये बताइएगा, यहाँ पर कोविड प्रोटोकॉल के तहत कितने लोगों के शवों के अंतिम संस्कार किए जा रहे हैं रोज़ के हिसाब से अगर बात करें तो?
देखिए, जो है डेथ कोविड का जो यहाँ संस्कार हो रहा है वो हमारे जो शमशान घाट है इससे अलग में उसके लिए इलेक्ट्रिक बनाया गया, तो वहाँ पर जो है उसके लिए जो कोविड केस आ रहे हैं वहाँ पर अभी दस बारह से करीब संख्या से ज़्यादा बढ़ गया है। यहाँ पर दस बारह संस्कार रोज़ होता था, ये दो चार दिन से जो है एकदम बढ़ गया है। ये डेथ का जो एवरेज है तीस से ऊपर पहुँच गया है।
तीस से ऊपर पहुंच गया। सर, बीते साल भी कोरोना का जो कहर था इसी तरीके से था, बीते साल के मुकाबले इस साल डेथ रेट ज़्यादा देखा जा रहा है क्या?
देखिए, जैसे पिछले साल कोरोना काल का हालात हुए ऐसा हमें दोबारा फील हो रहा है दो तीन दिन से, जो इतना डेथ बढ़ गया है कोविड का भी और वैसे भी, तो ये समझ नहीं आ रहा है कि इतना आखिर क्यों हो रहा है। तो कोविड का भी बढ़ गया है, कोविड का भी पीछे दो महीने कुछ नहीं था, शांति रहा, ये कोविड लगता है दोबारा आ गया है।
सर, बीते आठ दस दिनों से जिस तरीके से शवों की जो संख्या है वो लगातार बढ़ गई, तो ऐसे में व्यवस्थाएं भी कहीं ना कहीं चरमरा जाती हैं, तो आपके यहाँ भी ऐसा ही कुछ?
हाँ देखिए, ऐसा है, अब जो एक हॉस्पिटल मानिए ये शमशान घाट है, तो जब पेशेंट आते हैं तो उनको देखने के हिसाब से ही सबको सीरियल वाइज देखा जाता है। तो ऐसे ही यहाँ शमशान घाट में अंतिम संस्कार है, जैसे ही आते हैं संस्कार के लिए दस बारह बॉडी आ रही थी, सब लोग थोड़ा थोड़ा एक एक घंटे के गैप में आ रहे थे, सबको कोई परेशानी नहीं था। अभी एक साथ बीस पच्चीस बॉडी आ जाता है, एकदम एक बीस पच्चीस बॉडी एक घंटे में यहाँ आ जाएगा, उसको एक साथ नहीं भेज सकते, हर बॉडी में सौ पचास आदमी आ जाता है। तो हम लोग एक वक्त में अंदर पंद्रह पंद्रह मिनट में लकड़ी का तुलवाने का गैप दे के भेज करके छः बॉडी भेज देते हैं, उनको संस्कार करा के कपाल क्रिया करा के हम लोग बाहर आधे पौने घंटे में विदा कर देते हैं, फिर हम छः बॉडी अंदर ले लेते हैं। तो हमारा जो हिसाब है, हम लोग करीबन करीबन जो है अभी सुबह से अभी आप देखिए तो मेरे ख्याल से शायद दो बज गया है, तो दो बजे तक ये मानिए कि दस बजे से संस्कार यहाँ शुरू हुआ था, तो हम लोगों ने इन छः घंटे के अंदर बारह बॉडी का संस्कार आधे घंटे से बैठता है, हमने यहाँ पर बीस बॉडियों का संस्कार अभी तक करा दिया है, अभी करा दिया है।
बीस बॉडियों का संस्कार हो चुका है,
और हमने उधर भी कोविड की तरफ भी अभी इलेक्ट्रिक में कुछ प्रॉब्लम हुआ है, तो हमने वहाँ भी दस बॉडियों को कोविड का भी अभी जाके लकड़ी दे के उनका भी हेल्प करा दिया है। तो अभी हम तीन तीस संस्कार हम करा चुके हैं। अभी ये बॉडी आपके सामने वेटिंग में और है, तो अभी जो बॉडी अंदर से बाहर पब्लिक निकलेगा तो हम फिर इनको भेजेंगे। शुरू होने दो दिन से बहुत भयानक हालात हैं, कल ये समझिए कि रात को जो बॉडी थी दिन में आ गई, दोपहर तक आ गई, शाम तक आ गई, उनको हमें संस्कार कराते कराते कल साठ बॉडियों का हमने संस्कार कराया और जो दस बारह बॉडी था नहीं वो यहाँ जगह बचा तो उनको फिर यहाँ से बेचारों को कहीं और जाना पड़ा।
दो दिन से भयानक तस्वीरें दिख रही हैं। जिला प्रशासन जो है वो आंकड़े जारी करता है कि कितनी लोगों की मौत हुई, कितने पॉजिटिव हुए, तो अस्पतालों का किस तरीके से वो आंकड़े जुटाता है वो तो हमने देख लिया है। यहाँ से सर जैसे कितने लोगों की मौत कोविड प्रोटोकॉल के तहत कितने लोगों का अंतिम संस्कार किया जा रहा है, आपसे आंकड़े लिए जाते हैं?
सर हमारे पास कोई आंकड़ा वगैरह वो नहीं है, हमारे यहाँ नॉर्मल संस्कार होता है, हम इधर पर्ची काट के उनका कराते हैं, हमारे पास नॉर्मल रिकॉर्ड है।
है। मेरे पीछे कई लाशें जो एक साथ जल रही हैं, देश के तमाम जगहों से इसी तरीके की खबरें आ रही हैं। मैं इनको जलती हुई लाशें इसलिए बता रहा हूँ, इनको अंतिम संस्कार इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि अंतिम संस्कार का पूरा एक प्रोसीजर होता है, पूरा एक प्रोसेस होता है जिसके तहत अंतिम संस्कार किया जाता है। लेकिन यहाँ पर ना तो कोई प्रोसीजर है, ना तो कोई प्रोसेस है। यहाँ पर गिनतियाँ हैं कि तीन नंबर के शव को लाया जाए, उनको जल्दी की हड़बड़ाहट में जला दिया जाता है। फिर चार नंबर के शव को लाया जाए, उनको भी जल्दी की हड़बड़ाहट में जला दिया जाता है। हालात इस कदर हैं कि अब लकड़ियाँ भी जो हैं वो भी कहीं ना कहीं ज़रूरत जितनी होती थी उससे कई गुना ज़्यादा अब ज़रूरत अमल में लाई जा रही है। लेकिन सबसे दुखद और सबसे बुरी जानकारी ये है कि ये वो जगह है जो सबसे शांत रहती थी, आज यहाँ सबसे ज़्यादा हड़बड़ाहट है, सबसे ज़्यादा रोना चीखना, सबसे ज़्यादा दुख है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो तीमारदार हैं उनको पता नहीं है कि उनको क्या करना है, क्योंकि मौत जो है वो भी अब शांति से भगवान के पास नहीं जा पा रही है, क्योंकि ना तो उनके पास चार कंधे हैं, ना तो उनके पास उनके अपने हैं, उनके प्यारे हैं जो यहाँ पर मौजूद रहें, और पूरी प्रोसेस जो अभी तक फॉलो होते आए हैं धर्म के हिसाब से उस तरीके से उनको जलाया जा सके। लेकिन यहाँ पर वैसा कुछ भी नहीं है। लाशें लाई जा रही हैं, लाशें जलाई जा रही हैं। ये गाज़ियाबाद का सूरत हाल है जिसको आप देख सकते हैं मेरे पीछे कि किस तरीके से लगातार एक के बाद एक लाशें जो हैं वो लाई जा रही हैं, लगातार एक के बाद एक लाशें जो हैं वो जलाई जा रही हैं। इसके साथ ही बाहर जो दरवाज़ा है वहाँ पर भी कई तीमारदार जो हैं, कई जो परिजन हैं वो अपने शवों के साथ वहाँ बैठे हुए हैं। कई शव जो हैं वहाँ लाइन से कतार में वहाँ पर रखे हुए हैं और वो सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं तो अपने वक्त का, वो सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं कि कब उनका नंबर पुकारा जाएगा, कब वो इन लाशों को अंदर भेज सकेंगे और कब उनको जला दिया जाएगा। तो माहौल दरअसल ज़मीन पर यह है कि वक्त जो है वो हमारे सामने से राख बनकर उड़ता चला जा रहा है, लेकिन जो चीज़ें हैं, जो बातें हैं, वो यहाँ भी समझनी ज़रूरी हैं कि इस वक्त देश के हुक्मरान कहाँ हैं, इस वक्त देश का वो सबसे ताकतवर आदमी कहाँ है। तो आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वेस्ट बंगाल में रैली कर रहे हैं। वो चुनाव में इस समय व्यस्त हैं। जब वो चुनावों में व्यस्त हैं तब जनता यहाँ पर शमशान घाटों में अपनों की लाशें जलाने में व्यस्त है। ये इस समय भारत का सूरत हाल है।
कोरोना से हुई मौतों से निकलते राख पूरे देश की हवाओं में घुल रहे हैं। अहमदाबाद और लखनऊ में आसमान भी इस हकीकत का साक्षी है, लेकिन पर्दा डालकर आंकड़ों में मट्ठा डालने वाले अधिकारी किताबी हकीकत को छिपा देना चाहते हैं। वो शायद नहीं जानते कि ऐसी मौतें जहां बच्चे यतीमी के खौफ से सहम जाएं, माएँ जीते जी मर जाएं और सुहागने अपने हवास खो दें, एक ही दिन में कई कई घरों से अर्थियां उठें, कई कई घर उजड़ जाएं। वहां ये पर्दादारी दरबारों के दरख्त तोड़ देती हैं। यहाँ उनके आंकड़ों को कंकड़ों की तरह पानी जैसे सच से रूबरू कराती रूबी सिद्दीकी की लखनऊ और प्रणव राजपूत की अहमदाबाद से ये रिपोर्ट सुनिए।
लखनऊ में इन दिनों कोरोना ने कोहराम मचा रखा है। एक साथ इतनी जलती हुई चिताओं का वीडियो जब वायरल हुआ, जी हाँ, फिर क्या था, प्रशासन जाग उठा और जा पहुंचा बैकुंठ धाम के चारों तरफ टीन शेड लगवाने में। लेकिन साहब ये भूल गए कि वो चिताओं के आंकड़ों को तो छुपा सकते हैं, चिताओं को वो टीन के जरिए भी छुपा सकते हैं, लौ की लपटों को कहाँ तक छुपाएंगे, उस धुओं को कहाँ तक छुपाएंगे जो आसमान को छूती हुई है। लखनऊ से News World India के लिए रूबी सिद्दीकी।
कोविड से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और प्रशासन कहीं ना कहीं जो कोविड से मरने वाली जो डेथ है उनके आंकड़े हैं उसको छुपाने के लिए कहीं ना कहीं आंकड़े छुपा रही है सरकार। प्रशासन लगातार फेल होती हुई नजर आई है। अस्पतालों में जो कोविड से मरने वाली की संख्या लगातार जो कतारों में जो एम्बुलेंसों खड़ी रहती है, जो सब वाहिनी खड़ी रहती है, वो लगातार 60 से 70 जो हर दिन लोग कोविड से मरते हुए नजर आए। लेकिन सिर्फ सरकारी आंकड़ों में जो देखा जाए तो सरकारी आंकड़ों में सिर्फ यही दिखाया जाता है कि भाई अहमदाबाद में 25 मरे हुए हैं। अहमदाबाद के अलग-अलग जो शहर है जैसे बड़ौदा है, राजकोट है, जैसे बड़े-बड़े शहरों में कोविड से मरने वाले की संख्या काफ़ी तादाद में है। फिर भी जो प्रशासन है वो कोविड से मरने वालों की संख्या में लगातार गलत आंकड़े छुपाते हुए नजर आ रही है।
कोविड का कोई कोविड से जिसकी मौत हुई हो उसका शव यहाँ आता है, कोविड प्रोटोकॉल के तहत उसका अंतिम संस्कार किया जाता है, तो ऐसे में परिजन वहाँ पर मौजूद रह सकते हैं या उनकी बिना मौजूदगी के ही अंतिम संस्कार करना पड़ता है?
नहीं सर, ऐसा है, देखिए हॉस्पिटल से एक गाड़ी में एम्बुलेंस में बॉडी को भेजा जाता है, साथ में गाड़ी में दो या परिवार के चार लोग आते हैं वहाँ पर, और वो लोग किट पहन करके वहाँ पर अगर अंतिम संस्कार में जैसे थोड़ा नज़दीक दूरी बना के संस्कार दर्शन करने में चाहते हैं तो वहाँ वो पीपी किट के द्वारा उनको करा जाता है। वो वहाँ इलेक्ट्रिक के इंचार्ज हैं विकास जी, वो उनके अंडर में चल रहा है, तो वो अभी तक तो पूरा ये नियम से करा रहे हैं जी।
बाकी जो पूरा जो प्रोसेस होता था, जो बाकी जो पूजा विधि जो सब कुछ, वो अभी शायद नहीं मुकम्मल हो पा रही।
सर वो इतना कुछ विधि नहीं हो पा रहा है, हालात ऐसा है, समझ रहे हैं ना। तो बाकी ये कि दूर रह करके पिंडदान पूजा करके वो उनके नाम का वहाँ चढ़ा देते हैं, समझ रहे हैं। वो सब दूर रह के जो पूजा हो सकता है वही पूजा सब कर रहे हैं।
आज का आवाज़ का प्रोग्राम आपको डराने के लिए नहीं बल्कि आपको इत्तला करने के लिए है कि जो चीज़ें हैं, जो ग्राउंड पर जो तस्वीरें हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं। एम्बुलेंस नहीं है। अभी सरदार जी ने हमको बताया कि दस हज़ार रुपये लोग देने के लिए राज़ी हैं, लेकिन एम्बुलेंस नहीं मिल रही।
खालसा हेल्प इंटरनेशनल हमारी संस्था है जी। जो ये कोरोना काल चल रहा है इस टाइम पे, इस टाइम पे ना एम्बुलेंसें मिलती हैं, ना ही तो डॉक्टर मिलते हैं और ना ही टेस्टिंग की सुविधा है। ये एम्बुलेंस हमने कोरोना बॉडीज़ को ढोने के लिए यहाँ पे छोड़ रखी है। जो हमारी एम्बुलेंस ये कोरोना बॉडीज़ को रोज़ाना डेली सर्विसेज कर रही है, रोज़ उनको बॉडीज़ को लेके आती है, वहाँ से हॉस्पिटल से यहाँ ला के छोड़ देती है। उसके अलावा हमारा गुरुद्वारा इंदिरापुरम के अंदर टेस्टिंग चल रही है, जो 300 से 400 टेस्टिंग रोज़ाना हो रही है। ये खालसा हेल्प इंटरनेशनल के द्वारा हो रही है और खालसा हेल्प इंटरनेशनल जो है जनता की सेवा करने पे लगी हुई है। इस टाइम के ऊपर जो लोगों को परेशानी सबसे ज़्यादा जो एम्बुलेंस की आ रही है, वो उसको देखते हुए ये निःशुल्क सेवा चालू करी है, जिसके अंदर गाड़ियाँ चल
अच्छा ये, अच्छा ये बताइएगा, एक दिन में कितनी, कितने जो शव हैं वो आप यहाँ पर लेकर आ जाएँ, पड़ जाते हैं आपको,
आप मान के चलिए इसके अंदर आठ से दस बॉडीज़ इसके अंदर डेली आ रही हैं एक गाड़ी के अंदर।
जिनमें से कई तो मेरे हिसाब से कोविड, कोविड वाले होंगे।
अलग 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 हाँ, कोविड वाली भी आ रही हैं और दूसरी भी आ रही है, नॉर्मल आ रही, नॉर्मल भी आ रही है और कोविड वाली भी आ रही हैं।
रोज़ाना कोविड से जो शव होते हैं उनको लाने में भी बड़ी परेशानी होती होगी, क्योंकि तर, कई तरह के मेजर्स फॉलो करने पड़ते हैं। तो कितने शव आपको लाने पड़ जाते हैं कोविड के?
ऐसा जी कोविड शव जो लाने पड़ते हैं हमें पीपी किट पहना के ड्राइवर को प्रोटेक्शन पूरी करके और फिर उसके बाद सारी डॉक्टर टीम वहाँ से जो उसको बॉडी को रखवाती है। यहाँ घर के परिजन आते हैं, आके अपनी बॉडी को यहाँ सामने देखते हैं, यहाँ लाके हम मोक्ष धाम में यहाँ पे लाके हम छोड़ देते हैं बॉडी को। एक घंटे में कभी तो चार बॉडीज़ को उठाते हैं, कभी एक ही घंटे के अंदर पांच भी बॉडीज़ उठानी कोविड जी, दो गाड़ियाँ इकट्ठी चल रही हैं, इकट्ठे ही उठानी पड़ जाती हैं बॉडी।
कोविड के? कितने दिनों से ये हाल है, ये जो कोविड का एकदम से जो?
ये आप मान के चलो कि तीन से चार दिन से तो बिल्कुल एकदम सैलाब ही आ गया एकदम। ये तो बहुत ही बुरा हाल हो गया, बहुत ही बुरा हाल। पहले इतना बुरा हाल पिछले टाइम लॉकडाउन में था जब ये कोरोना काल पहला था, अब तो उससे भी ज़्यादा भयंकर हालात हैं।
इसके साथ ही शमशान घाटों पर नंबर लगाने पड़ रहे हैं, कई कई घंटों बाद आपके शवों को जलाने के लिए नंबर आ रहे हैं। इसके साथ ही कोई भी विधि फॉलो नहीं की जा रही है, कोई भी जो पूजा विधि हो वो भी फॉलो नहीं की जा रही है। शव लाए जाते हैं और उनको सीधे सीधे इस तरीके से जला दिया जाता है। यहाँ पर जो कुछ भी देखा, लकड़ियों की कमी नज़र आती है, मरघटों पर जगह नहीं है, तस्वीर बहुत ख़राब है।
मैं आपको ज़्यादा जानकारी भी नहीं दे पा दे पा रहा क्योंकि यहाँ पर आकर माहौल कुछ ऐसा हो जाता है, इतना दुख, इतनी पीड़ा, इतना कुछ भरा हुआ है लोगों में यहाँ पर। तस्वीरें बहुत खतरनाक हैं। आप सभी को चाहिए कि इस वक्त आप सभी जितना ज़्यादा हो सके अपने आप को घरों में रखें, क्योंकि सरकारों के लिए जो महज आंकड़े हैं वो अगर आपके घर से एक भी कोई सदस्य अगर कम होता है तो उसकी पीड़ा सिर्फ आप समझ सकते हैं। ये वक्त ऐसा है कि जब सरकारों के भरोसे ना बैठकर हर किसी को चाहिए कि वो अपने खुद से चीज़ों को बेहतर बनाने की ओर कदम बढ़ाए, बेहतर बनाने की कोशिश करें। हमने ये तस्वीर आज की सिर्फ आपको इसलिए दिखाई कि घर बैठकर अखबार खोलकर जब आप आंकड़े पढ़ते हैं तो उन आंकड़ों पर बिल्कुल विश्वास ना करें, क्योंकि वो जो आंकड़े देने वाले जो लोग हैं वो आपकी कितनी फ़िक्र करते हैं वो आपको पूरे प्रोग्राम देखते देखते समझ आ गया होगा। तो ऐसे में आपको चाहिए कि आंकड़ों पर विश्वास न कर कर इस प्रोग्राम में जो कुछ आपको हमने दिखाया, उस असलियत से वाकिफ़ कराया, वो सरकार के आंकड़ों की धज्जियां उड़ाती है, सरकार के आंकड़ों की वो पोल खोलती है। सरकार ने अपने आंकड़ों में बताया कि 104 मौतें जो हुई हैं वो अभी तक हुई हैं, लेकिन यहाँ पर जो लोगों ने हमको बताया वो बिल्कुल उससे उलट है। जब देश में लाख से ज़्यादा रोज़ाना कोरोना मरीजों के केसेस आ रहे हों, जब रोज़ाना कितनी सैकड़ों की संख्या में रोज़ाना जब मौतें हो रही हों, वो भी कागजी, ज़मीन पर तो कुछ और ही दृश्य है, ज़मीन पर तो कुछ और ही नज़र आता है। तो ऐसे में हम सभी लोगों को चाहिए कि हम अपनी बेहतरी पर काम करें, हम खुद से अपने लोगों को बचाने की कोशिश करें, बच्चे कोशिश करें कि किस तरीके से माँ बाप को बचाया जा सके, माँ बाप कोशिश करें कि किस तरीक़ों से अपने बच्चों को बचाया जा सके। हर किसी को अपने साथी, अपने दोस्त, अपने प्यारों को बचाना है। ये वक्त बहुत कठिन है, लेकिन ये वक्त भी बीत जाएगा। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि जहाँ भी अंधेरा बहुत है और वहाँ रोशनी की ज़रूरत है, तो ऐसे वक्त में आवाज़ की टीम हमेशा एक शमा जलाने की कोशिश करती रहेगी। धन्यवाद।